नमस्कार दोस्तों, स्वागत करते हैं आप सभी का हमारे यूट्यूब चैनल में। दोस्तों बात करेंगे हम lovely Inu token के ऊपर कि क्या हो सकता है इसका 16 अगस्त का जो लिस्टिंग है वो आप लोगों का किस एक्सचेंज पे देखने को मिल सकता है और इसकी प्राइस कहाँ तक जा सकती है, ठीक है। तो आप लोग वीडियो में बने रहिएगा, वीडियो को पूरा देखिएगा और अगर वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कर दीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा। आप लोगों को पता होगा कि इस समय सबसे ज़्यादा हाइप अगर किसी टोकन का बना हुआ है तो आप लोगों का है lovely Inu, ठीक है। अभी आपने करंट में देखा कि आप लोगों का जो lovely Inu है वो आप लोगों का लिस्ट हुआ है तीन अगस्त को जेट्टी एक्सचेंज पे, ठीक है, जिसका कि मैंने आप लोगों को बताया था कि इसका वॉल्यूम बहुत ज़्यादा हाई है, लेकिन आप लोगों को इसमें आप देख सकते हो कि इसका दो बजे के करीब में लिस्टिंग हुआ, लेकिन आप लोगों को इसमें प्राइस देखने को, पंप देखने को नहीं मिला है, ठीक है। फिलहाल दोस्तों अभी आप देख सकते हो कि जो इसकी कॉइन मार्केट कैप पे रैंकिंग चल रही है वो आप लोगों की चल रही है दो हज़ार सात सौ नवासी के करीब में, ठीक है। और यहाँ से अट्ठाईस हज़ार सात सौ अड़तालीस लोगों की वॉच लिस्ट बनी हुई है और जो करंट प्राइस अभी आपको देखने को मिल रहा है वो है आप लोगों का zero point triple zero triple zero eight zero two one, यानी कि टोटल जो प्राइस की बात करें तो आप लोगों का है zero point six time zero eight zero, ठीक है, यानी कि आठ के सीरीज़ में यहाँ पे चल रही है। टोटल आप लोग अगर मानो तो पिछले 24 घंटे में आप लोगों को एक परसेंट का मोटा मोटा जो है यहाँ पे पंप देखने को मिला है, ठीक है। बिटमार्ट पे जो अगर प्राइस की बात करें तो बिटमार्ट में जो आपकी प्राइस चल रही है वो आप लोगों की यहाँ पे सेम सेम लगभग चल रही है, कोई भी अंतर आप लोगों को देखने को नहीं मिल रहा है। Seven nine two double zero के करीब में यहाँ पे आप लोगों को प्राइस देखने को मिल जाती है, ठीक है। और जो ऑल टाइम हाई गया है आप देख सकते हो eight three zero two one के करीब में गया है, यानी कि लगभग आप लोग, और लो की बात करें तो यहाँ पे आप देखिए बहत्तर, ठीक है। तो अगर आप लोगों ने सेवेंटी टू के ही सीरीज़ में ख़रीदा होगा तो आप लोगों का यहाँ पे एक ठीक ठाक प्रॉफिट, अगर आप अच्छे मार्जिन पे ख़रीदे होगे डॉलर में तो आप लोगों को एक ठीक ठाक यहाँ पे प्राइस देखने को मिला होगा। अब हम लोग थोड़ा सा चलते हैं जेट्टी की तरफ और सोचते हैं कि क्या है, और उसके बाद हम लोग बात करेंगे कि 16 अगस्त की लिस्टिंग आप लोगों की क्या हो सकती है, ठीक है। तो सबसे पहले हम आते हैं जेट्टी एक्सचेंज पे। तो दोस्तों हम आ गए हैं कॉइन मार्केट कैप पे और यहाँ पे हम थोड़ा सा देख लेते हैं जेट्टी एक्सचेंज को, ठीक है। जेड टी एक्सचेंज, ये देखिए आप लोगों का यहाँ पे जो जेट्टी एक्सचेंज है उसकी जो रैंकिंग है आप लोगों की कॉइन मार्केट कैप पे वो है आप लोगों की 178 की, ठीक है। और इसकी जो रेटिंग की बात अगर कर लेते हैं तो इसकी जो रेटिंग है वो आप लोग यहाँ पे देख सकते हो 3.1 है, जो कि आप लोगों का बहुत ज़्यादा कम है। लेकिन अगर वॉल्यूम की बात कर लेते हैं तो वॉल्यूम इसका बहुत तगड़ा है, ठीक है। तो चलिए थोड़ा सा हम देखते हैं जेट्टी एक्सचेंज को। देखिए आपको मैंने बताया यहाँ पे कि आप लोग देखिए यहाँ पे लगभग उनतीस हज़ार चार सौ इकतालीस की बीटीसी आप लोगों को 24 घंटे के अंदर आप लोगों का यहाँ पे वॉल्यूम जनरेट होता है उनतीस हज़ार चार सौ इकतालीस बीटीसी के बराबर, ठीक है। डॉलर में आप इसकी प्राइस को खुद काउंट कर सकते हो कितना ज़बरदस्त इसका वॉल्यूम है। लेकिन इसके बाद भी आप लोगों को lovely Inu के प्राइस में पंप देखने को नहीं मिला। ऐसा क्यों नहीं, ऐसा क्यों है? क्योंकि दोस्तों आप लोगों को बता दें कि lovely Inu में सबसे एक बड़ी दिक्कत है कि यहाँ पे lovely inu की जो प्राइस है उसको बार-बार यहाँ पे एक साथ पंप किया जाता है और फिर अचानक से डंप हो जाता है, ठीक है। क्या होता है कि lovely Inu के जो ऊपर बैठे ओनर कह सकते हैं, डेवलपर कह सकते हैं या जो भी है, वो क्या होता है कि यहाँ पे जैसे ही एक तगड़ी प्रॉफिट देखने को मिलती है, एक अच्छा खासा मार्जिन यहाँ पे lovely Inu का सेल कर दिया जाता है और यहाँ से उसको डॉलर में कैश करवा लिया जाता है। तो ये चीज़ जो दिक्कत आती है जिसकी वजह से लोगों का ट्रस्ट अभी lovely Inu पे नहीं बन पा रहा है, ठीक है, जिसकी वजह से यहाँ पे आप लोगों का जो वॉल्यूम जनरेट होता है आप लोगों का जेटी एक्सचेंज पे, वो वहाँ पे आप लोगों के लोगों का भरोसा नहीं देखने को मिल रहा है, जिसकी वजह से आप लोगों को कोई बहुत ज़्यादा प्राइस में अंतर देखने को नहीं मिला। अब बात कर लेते हैं कि अगला जो लिस्टिंग आप लोगों का 5 अगस्त को होने वाला है वो आप लोगों का है Huobi ग्लोबल पे, जिसकी कि अगर हम बात कर लेते हैं जो करंट रैंकिंग चल रही है, आप देख सकते हो कि Huobi ग्लोबल पे ये इस समय जो रैंकिंग है वो आप लोगों की है 9 की, यानी कि 9 नंबर की रैंकिंग है आप लोगों की कॉइन मार्केट कैप पे। और अगर रेटिंग की बात कर लेते हैं तो एक बहुत ज़बरदस्त रेटिंग है जो कि आप लोगों का है 6.9 की रेटिंग, यानी कि मोटा मोटा अगर कहें तो 7 नंबर की इसकी रेटिंग है। और उसके बाद भी लेकिन वॉल्यूम भले ही इसका कम हो लेकिन इसकी रेटिंग बहुत अच्छी है, यानी कि लोग इस पर ट्रस्ट बहुत ज़्यादा करते हैं और यहाँ पे ट्रेडिंग वगैरह करना पसंद करते हैं, ठीक है। यहाँ पे आप देख सकते हो कि आप लोगों को Huobi ग्लोबल पे जो है सैंतीस हज़ार चार सौ पाँच बी टी सी का पर 24 घंटे के अंदर का वॉल्यूम जनरेट होता है। तो अगर आप लोगों को और, और साथ ही साथ दोस्तों एक चीज़ और देख सकते हो कि Huobi ग्लोबल ने खुद के प्लेटफॉर्म पे इसके लिस्टिंग की बात को कहा है और साथ ही साथ में खुद का आ, मतलब इसने खुद जो है lovely Inu की लिस्टिंग की मार्केटिंग काफ़ी हद तक और काफ़ी ज़्यादा की है। साथ में lovely Inu वाले भी यहाँ पे आ, जो है Huobi ग्लोबल की आ, लिस्टिंग की जो है हाइप ज़्यादा बनाने की कोशिश कर रहे हैं। वैसे तो आज आप लोगों का 4 अगस्त है, कल इसकी लिस्टिंग होने वाली है, लेकिन आप एक चीज़ सोच सकते हो कि अगर जो है जिसकी मार्केटिंग सबसे ज़्यादा की जाती है वो कॉइन वो जो है वहाँ पे एक अच्छा खासा वॉल्यूम जनरेट करने की क्षमता रखता है। अगर आप लोगों का इसमें एक अच्छी खासी कम्युनिटी अगर जो है घूमती है इसको बाई करने के लिए, तो आप लोगों को यहाँ से एक अच्छा खासा पंप देखने को मिल सकता है। और ये भी हो सकता है कि lovely Inu अपना एक जो है ऑल टाइम हाई किल करे और उसके साथ साथ आप लोगों का एक जीरो भी किल करे, ठीक है। तो इस तरीके से यहाँ पे सिचुएशन देखने को मिल रही है, ठीक है।
अब बात करते हैं कि इन्होंने कहा कि 16 तारीख को यानी कि 16 अगस्त को आप लोगों की यहाँ पे एक एक्सक्लूसिव लिस्टिंग की जाएगी, ठीक है। बीच में आप लोगों का जो है पाँच तारीख के बाद से लेकर के और 16 तारीख तक का अभी लिस्टिंग का अनाउंसमेंट इन्होंने नहीं किया है, ठीक है। तो आ, बस एक चीज़ लिख दिया कि 16 तारीख को इसकी एक्सक्लूसिव लिस्टिंग है। तो अब एक्सक्लूसिव लिस्टिंग अगर है तो कई लोगों के द्वारा कयास लगा दे लगाए जा रहे हैं कि इसकी जो लिस्टिंग है वो आप लोगों को Binance पे लिस्ट होता हुआ दिखाई देगा, या तो फिर आप लोगों का ये जो है ओके एक्स पे या कुकॉइन पे, या तो फिर ये लोग अपना खुद के एक्सचेंज पे लिस्ट करेंगे, ठीक है। तो इस तरीके के कयास लगाए जा रहे हैं। लेकिन अगर हम लोग बात करें कि Binance पे क्या इसकी लिस्टिंग हो सकती है आप लोगों की 16 तारीख को, तो देखिए क्राइटेरिया जो भी है आप लोगों का उसको तो कंप्लीट करता है lovely Inu Binance exchange पे लिस्टिंग लिस्ट होने का। लेकिन एक दिक्कत यहाँ पे ये आ जाती है कि lovely Inu जो है वो उसके अंदर एक चीज़ की दिक्कत है कि lovely Inu अपने टोकन्स को मिंट करने की क्षमता रखता है, यानी कि lovely Inu अपने टोकन को कभी भी बढ़ा सकता है, ठीक है। जो और इसने ऐसा किया भी है, जिसकी वजह से Binance का क्या है रूल कि जो भी टोकन्स होते हैं जो मिंट कर सकते हैं, ठीक है, मिंट करना गलत नहीं है कि मतलब वो जो है मिंट करके बढ़ाया जा सकता है, लेकिन Binance का क्या है कि ये मिंट करने और जो मिंट कर देते हैं टोकन को, ऐसे टोकन को Binance जो है अपने एक्सचेंज पे बहुत कम लिस्ट करता है। बस यही एक रीज़न है जिसकी वजह से ये Binance पे नहीं आ सकता है, और ऐसा नहीं है कि आ ही नहीं सकता है, इसकी वजह से होने को कुछ भी हो सकता है, लेकिन जिस मुझे ऐसा लगता है कि Binance पे लिस्टिंग इस वजह से नहीं हो सकती है, ठीक है। अब यहाँ पे बात अगर करें तो Huobi ग्लोबल में यहाँ पे है आप लोगों की 9 नंबर की रैंकिंग, ठीक है, इसको आप देखिए। तो अगर एक्सक्लूसिव लिस्टिंग कर रहे हैं तो इससे ऊपर के ही किसी टोक पे आप लोगों को इसकी लिस्टिंग देखने को मिल सकती है, यानी कि 1 से लेकर करके और 8 नंबर तक पे आप लोगों को देखने को मिल सकता है, ठीक है। तो अगर आप मान लीजिए कि यहाँ पे आपको सबसे ज़्यादा उम्मीद जो है वो आप लोगों का है यहाँ पे कि हो सकता हो कि कू कॉइन पे या तो फिर आप लोगों को यहाँ पे कॉइन बेस पे भी देखने को मिल सकता है, ठीक है। तो अगर मान लीजिए कि कॉइन बेस पे लिस्टिंग हो जाती है आप लोगों की, तो कॉइन बेस की जो आप देखो तो रैंकिंग भी आप लोगों को 2 नंबर की मिलती है, और साथ ही साथ में आप लोगों को यहाँ पे 8.3 की रेटिंग भी एक अच्छी खासी रेटिंग देखने को मिल जाती है। और साथ ही साथ में इसका जो वॉल्यूम है आप देख सकते हो अस्सी हज़ार बी टी सी का आप लोगों का वॉल्यूम 24 आवर में ये जनरेट करता है, यानी कि ट्रेडिंग इस पे होती है लगभग अस्सी हज़ार सात सौ पचास बी टी सी का हेर फेर 24 घंटे के अंदर हो जाता है, ठीक है।
तो अगर आप लोगों का lovely Inu इस एक्सचेंज पे लिस्ट होता है, कॉइन बेस पे अगर ये आ जाता है तो अपने आप में एक बहुत ज़बरदस्त पंप आप लोगों को देखने को मिल सकता है, ठीक है। तो अब हम लोगों को करना क्या चाहिए यहाँ पे lovely Inu को के लिए कि lovely Inu को आप लोगों को यहाँ पे होल्ड ज़रूर करना चाहिए। आप लोगों को कितने तारीख तक भैया, 16 तारीख तक आप लोगों को ज़रूर यहाँ पे इसको होल्ड करके रखना चाहिए। अगर आप लोग को यहाँ पे एक ट्रेडिंग करने की कोई मतलब जैसे कहते हैं ना कि ट्रेडिंग करना नहीं आता है कि कब हम खरीदें कब हम बेचें, तो आप लोगों को सिंपली सा जो लोग होल्ड करने के में विश्वास करते हैं तो वो लोग क्या कर सकते हैं कि 16 अगस्त तक भैया आप लोग आंख बंद करके इस पे जो है इसको भूल जाइए और 16 अगस्त को ही नज़र डालिए कि आप लोगों को इसकी प्राइस में क्या देखने को डिफरेंस मिलता है, क्योंकि आप लोगों को 16 तारीख तक इसमें लगातार जो है ये है कि आप लोगों को थोड़ा बहुत थोड़ा बहुत तो पंप देखने को मिलता ही रहेगा। तो अगर आप लोग इसमें ट्रेडिंग नहीं कर सकते हो तो आप लोग 16 अगस्त तक इसको होल्ड कर सकते हो, ठीक है। तो ये थी आज की जो है मेरी सजेशन, और ऐसा हो सकता है इस पे मैंने आप लोगों को बताया कि क्या-क्या हो सकता है, ठीक है। तो अगर आप लोगों को वीडियो पसंद आई होगी तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, अपने दोस्तों के साथ ज़रूर शेयर करिएगा और हाँ, हाँ हमारे चैनल के साथ ज़रूर जुड़िएगा ताकि आप लोगों को इस तरीके की और भी जानकारी यहाँ से आसानी से मिल सके। इसके लिए आप लोगों को क्या करना है, हमसे जुड़ने के लिए आप लोगों को सीधा सा सीधा चैनल को सब्सक्राइब कर देना है और घंटे के बटन को ज़रूर दबा देना है ताकि आप लोगों को आगे आने वाली कोई भी वीडियो सबसे पहले मिल सके। तो उम्मीद करते हैं दोस्तों कि आप लोगों को वीडियो पसंद आई होगी। इसी के साथ इस वीडियो को यहीं पे समाप्त कर रहे हैं। बहुत बहुत धन्यवाद आप सभी का।